एक दिलचस्प कहानी है जो हिंदू पौराणिक कथाओं और लोककथाओं में डूबी हुई है। किंवदंती के अनुसार खाटू श्याम भगवान कृष्ण के पोते और बर्बरीक के पुत्र थे, जो एक योद्धा और भगवान शिव के भक्त थे। बर्बरीक धनुर्विद्या में अपनी बहादुरी और कौशल के लिए प्रसिद्ध था और उसके पास एक शक्तिशाली धनुष और बाण था जो स्वयं भगवान शिव ने उसे दिया था। एक दिन बर्बरीक ने पांडवों और कौरवों के बीच होने वाले एक महान युद्ध में भाग लेने का फैसला किया। हालाँकि भगवान कृष्ण जानते थे कि तीरंदाजी में बर्बरीक का कौशल इतना महान था कि वह अकेले ही युद्ध के परिणाम का फैसला कर सकेगा। इसलिए उन्होंने बर्बरीक से संपर्क किया और उनसे युद्ध में भेंट के रूप में अपना सिर दान करने को कहा। बर्बरीक भगवान कृष्ण के अनुरोध पर सहमत हो गया और उसने अपने ही सिर को अलग करने के लिए अपने तीर का इस्तेमाल किया। जब वह मर रहा था, उसने भगवान कृष्ण से पूछा कि वह युद्ध में क्या देखेगा। भगवान कृष्ण ने उन्हें दिव्य दृष्टि की शक्ति प्रदान की और बर्बरीक अपने सहूलियत के बिंदु से पूरे युद्ध को एक कटे हुए सिर के रूप में देखने में सक्षम थे। युद्ध समाप्त होने के बाद भगवान कृष्ण ने बर्बरीक को उसके बलिदान के लिए देवता बनाकर पुरस्कृत किया। उन्होंने उन्हें खाटू श्याम नाम दिया और खाटू शहर में उनके सम्मान में एक मंदिर की स्थापना की। आज मंदिर भारत में सबसे लोकप्रिय तीर्थ स्थलों में से एक है और हर साल लाखों भक्त खाटू श्याम का आशीर्वाद लेने के लिए वहां आते हैं। खाटू श्याम की कहानी न्याय और निष्पक्षता के लिए प्रार्थना करने की प्रथा से भी जुड़ी हुई है। किंवदंती के अनुसार ढोलू नाम का एक व्यापारी खाटू शहर में रहता था और उस पर एक धनी व्यापारी द्वारा चोरी का झूठा आरोप लगाया गया था। ढोलू अपनी बेगुनाही साबित करने में असमर्थ था और उसे मौत की सजा सुनाई गई थी। हालांकि ढोलू खाटू श्याम का भक्त था और उसने न्याय के लिए देवता से प्रार्थना की। उनकी प्रार्थनाओं का जवाब तब मिला जब खाटू श्याम ने राजा को सपने में दर्शन दिए और ढोलू की मासूमियत के बारे में सच्चाई बताई। देवता के हस्तक्षेप से राजा हिल गया और उसने ढोलू की रिहाई का आदेश दिया। अंत में खाटू श्याम की कहानी एक आकर्षक कहानी है जिसने दुनिया भर के लाखों भक्तों की कल्पना पर कब्जा कर लिया है। उनकी कहानी बलिदान, भक्ति और न्याय की है और यह हिंदू पौराणिक कथाओं और लोककथाओं की स्थायी शक्ति का एक वसीयतनामा है। खाटू श्याम का मंदिर एक लोकप्रिय तीर्थ स्थल बना हुआ है और उनके भक्त अपने जीवन में उनका आशीर्वाद और मार्गदर्शन प्राप्त करना जारी रखते हैं। न्याय और निष्पक्षता के साथ अपने जुड़ाव के अलावा खाटू श्याम को एक ऐसे देवता के रूप में भी जाना जाता है जो अपने भक्तों की इच्छाओं को पूरा करते हैं। बहुत से लोगों का मानना है कि उनके मंदिर में पूजा अर्चना करने और अनुष्ठान करने से वे अपने जीवन में सफलता और समृद्धि प्राप्त कर सकते हैं। खाटू श्याम से जुड़े सबसे महत्वपूर्ण त्योहारों में से एक फाल्गुन मेला है, जो हर साल फाल्गुन महीने फरवरी मार्च के दौरान होता है। इस त्योहार के दौरान पूरे भारत और विदेशों से भक्त उत्सव में भाग लेने और देवता का आशीर्वाद लेने के लिए खाटू आते हैं। त्योहार रंगीन अनुष्ठानों और समारोहों की एक श्रृंखला द्वारा चिन्हित किया जाता है, जिसमें भजन, गायन, भक्ति गीत, देवता को भोजन और मिठाई की पेशकश और दीपक और मोमबत्तियां जलाना शामिल है। त्योहार का मुख्य आकर्षण भव्य जुलूस है, जिसमें खाटू श्याम की मूर्ति को एक रथ में ले जाया जाता है और कस्बे की सड़कों पर घुमाया जाता है।
फाल्गुन मेले के अलावा खाटू श्याम मंदिर में साल भर कई अन्य त्योहार और कार्यक्रम भी मनाए जाते हैं। इनमें जन्माष्टमी त्योहार शामिल है, जो भगवान कृष्ण के जन्म का प्रतीक है, और नवरात्रि त्योहार, जो बुराई पर अच्छाई की जीत का जश्न मनाता है। वर्षों से खाटू श्याम मंदिर दुनिया भर के लाखों लोगों के लिए आस्था और भक्ति का प्रतीक बन गया है। मंदिर न केवल हिंदू भक्तों को, बल्कि अन्य धर्मों और संस्कृतियों के लोगों को भी आकर्षित करता है, जो देवता के त्याग, न्याय और करुणा के संदेश की ओर आकर्षित होते हैं। हाल के दिनों में मंदिर आसपास के क्षेत्रों में शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल और अन्य सामाजिक कारणों को बढ़ावा देने के लिए काम कर रहे विभिन्न संगठनों और समूहों के साथ सामाजिक और सांस्कृतिक गतिविधियों का केंद्र भी बन गया है। इसने देवता और उनके भक्तों के बीच बंधन को और मजबूत करने में मदद की है और मंदिर को समुदाय के जीवन और पहचान का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बना दिया है।